दाऊ, दिन का दूसरा प्रहर समाप्त होने को है। चलिए हम चलकर Radha को ले आते हैं।
kanha,
kanha, तुमने Radha को कहीं देखा? वो कहीं नहीं मिल रही।
हमने उसे पूरे Vrindavan में खोज लिया।
आप चिंता मत कीजिए, हम Radha को शीघ्र ही खोज लेंगे। चलिए दाऊ।
क्षमा कीजिए उपनन्द जी, ये आसन नंद जी का है और इस पर नंद जी ही अच्छे लगते हैं।
आप भूल रहे हैं कि नंद मेरे अनुज हैं और स्वयं नंद ने मुझे इस आसन पर बैठने का अधिकार दिया है।
नंद जी जो भी कहें, लेकिन हमें इस आसन पे नंद जी के सिवा किसी और का बैठना अच्छा नहीं लगता।
क्या हुआ भ्राताश्री, आप एकांत में क्यों खड़े हैं? बैठिए। यशोदा, तनिक मिष्ठान लेकर आइए। लाइए भ्राताश्री, लीजिए, ग्रहण कीजिए।
उपनन्द जी, आप समझ नहीं रहे। आप ये जो कह रहे हो ना कि नंद ने आपको ग्राम प्रमुख बनने के लिए आग्रह किया था, उसमें भी उसका अवश्य ही कोई पाखंड होगा।
नहीं, भ्राता नंद ऐसे नहीं है धानु सेठ। उन्होंने हमेशा मेरा बड़ा सम्मान किया है, कभी मेरे साथ अन्याय नहीं किया।
ठीक है, मान लेते हैं कि तुम्हारे भ्राताश्री तुम्हारा बहुत सम्मान करते हैं, किंतु एक परीक्षा हो जाए है तो उपरांत तुम एक कार्य करो, अपने भ्राताश्री के पास जाओ और उनसे वो आभूषण मांगो जो उनको विरासत में प्राप्त हुए।
मुझे पैतृक आभूषण चाहिए नंद।
ये आप क्या कह रहे हैं भ्राता? आपको आभूषण क्यों चाहिए?
कोई ऐसी आवश्यकता आ गई है नंद, मुझे वो आभूषण चाहिए।
भ्राताश्री, इस तरह अकस्मात आपको आभूषण की आवश्यकता क्यों पड़ी? सब कुछ ठीक तो है ना?
हाँ यशोदा, मैंने किसी को वचन दिया है और मुझे ये आभूषण उसे कुछ समय के लिए देने होंगे, और मैं अब इस विषय पर कोई स्पष्टीकरण नहीं देना चाहता।
ठीक है भ्राताश्री, मैं आभूषण लेकर आता हूं। चलिए यशोदा।
kanha, Radha का कुछ पता चला?
हमने सभी स्थानों पर Radha को ढूंढ लिया, किंतु वो कहीं नहीं मिली। कहीं Radha किसी संकट में तो नहीं फंस गई?
यशोदा, पैतृक आभूषण तो इसी में रखे थे, किंतु अब इसमें नहीं है। यशोदा, कहीं आभूषण चोरी तो नहीं हो गए?
नंद, नंद, <laughs> नंद, अब तुम्हारे ये पैतृक आभूषण मेरे पास है, क्योंकि कल रात्रि को ही मैंने इन आभूषणों को तुम्हारे घर से ही चुरवा लिया। <laughs> अब तुम अपने भ्राता को कौन से आभूषण दोगे? <laughs> अब देखना ये कि दोनों भ्राताओं के मध्य युद्ध कैसे छिड़ता है। <laughs>